इन लोगों ने मीटिंग लिये रिव्यू मीटिंग सभी अधिकारियों के साथ सभी डिपार्टमेंट्स के अधिकारी मौझूद थे हमारा सबसे इस टाइम पहला मकसद है कि लोगों के जिंदगियां वापस नॉर्मल हों हिंसा तो रुक चुकी है अब हिंसा की कोई कहीं वारदात नहीं आ रही है लेकिन कई लोग घर छोड़के चले गए हैं वो लोग वापस अपने अपने घर लोटें और आपस में सभी समुदायों के बीच में वापस दोस्ती और भाईचारे का रिष्टा कायम हो ऐसा हम लोग कि दुबारा सुचारों रूप से शुरू करवाने के लिए सरकार की ओर से जो भी सहायता हम लोग दे सकते हैं वो सहायता देने के कोशिश कर रहे हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके दुकाने जल गई कई लोग ऐसे हैं जिनके घर जल गई कोछ लोगों की मौत हो गई इन सभी लोगों को हम लोगों ने मुआफजा देने के लिए एलान किया है तो हमारे जैसा मैंने बताया था कि जो ये चार सब्डिविजिन्स हैं जो अफेक्टेड हैं उसमें हम लोगों ने बाहर से अब टोटल 18 SDM वहां पेनियों की हो हैं तो एक एक SDM के अंडर में बहुत मैं थे छोटे चोटे अब ऐरी आते हैं दो टीन चोटे कोलो निज आती हैं तो अभी हमने सारे SDM के साथ मेटिंग की और लगबक सभी SDM अपना एरिया का बहुत डीतेयल में रांड ले चुके हैं और कई बार रांड ले चुके हैं तो उनको हमने गहा है कि सारे इंद्टि जले तो हाला कि काफी कुछ कर चुके हैं लेकिन मैं अभी आपको फिगर नहीं दूँगा कल तक हम आपको एग्जैक्ट फिगर बताने की स्थिती में होंगे कि exactly कितने घर जले कितने वेहिकल जले कितने दुकाने जली क्योंकि अभी भी थोड़ा बहुत वह वेरिफाइब कर अब लोगों को आज रात तक या कल सुबह तक इनिशल एक्सक्रेशिया एमाउंट दे दिया जाएगा थाकि वो लोग अपनी जिल्दगी शुरू कर सेके इसमें जिन लोगों के घर पूरी तरह से जल गए हैं या जिन लोगों के घर सब्स्टांशली जल गए हैं या जिन इंजेड हों हैं उन लोगों को एक एक्सक्रेशिया एमाउंट दिया जा रहा है तो उसके अलावा SDM जो हैं वो एंशॉर करेंगे या तो वो खुद या अपने किसी सीनियर आफिसर को भेज के ये एक बार ही जब हमारी सारा बन जाएगा तो हम इस पे डिपेंडनी करेंग कि लोग हमारे पास आके फॉर्म देखे जाएं उनके घर हम फॉर्म भिजवा रहे हैं जो डेट लोग हैं उनके भी इंजेड लोग हैं उनके जिनके घर जल गए जिनके दुकाने जल गए जिनके वेहिकल जल गए उनके हम घर फॉर्म भिजवा रहे हैं और ताकि वो घर भ रहने की भी दिक्कत नहीं है, जो लोग छोड के गए हैं, वो कई लोग जिनके घर जल गए हैं, वो अपने दोस्तों या रिष्टेदारों के यहां चले गए हैं, कुछ लोग हैं जिनको जरूरत है, उनके लिए हमने नाइट शेल्टर में और कमेनिटी सेंटर में इंतिजाम किया है, लेकिन वो जो इंतिजाम हैं अभी तक सफिशेंट है, क्योंकि अभी भी खाली पड़े हैं, कापी जगे हैं नाइट शेल्टर में, अभी भी खाली पड़े हैं, अगर और जरूरत होगी तो और इंतिजाम करेंगे, लेकिन अभी और जरूरत नजर आ नहीं रही है एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि लोग वापस भाईचारे के साथ रहें तो SDM को आज हमने कहा है कि जब वो जा रहे हैं तो आसपोडोस के लोगों को इकठा करके वो कहें वही आप खुद फोन करके वापस बुलाईए इनको और उनको कहिए कि हम चाहते हैं कि हाप वापस आएं और आप रहें और आपको आपकी सुरक्षा हम करेंगे तो इस तरह का एफर्ट जो है वो बहुत ज़रूरी है वहाँ पर शांती वेवस्था को कायम करने के लिए ने तो लोग डर के मारे अगर वापस लियाएंगे तो वो सही नियाएंगे तो पूरी दिली सरकार सारी डिपार्टमेंट्स इसमें लगें में और पूरी कोशिश हमलुक कर रहे हैं और सफाई वेवस्था भी कि जो जिन जिन इलाकों में सफाई की प्रॉड्रम थी उस पे भी ध्यान दिया जा रहा है जो रात को स्ट्रीट लाइट्स जहां जहां का काफी जगहों पर ठीक कर दी गई है उसकी लिस्ट भी बनाने को आज कहा गया है कि उसको तुरंक ठीक किया जाए है हमने अपने सभी गवर्मनेंट स्कूल्स में खास पर सेcessor से समसी की मीटिंग कराई पैरेंट्स की और जो बाकी समसी के मेंबर्स हैं अनो लोगों की सै समसी मेंबर्स के साथ में क्योंके सब्सीयार उसी लोकली से आते हैं उनहीं के बच्चे वाँ पढ़ते हैं उस पाश क तो उनसे एसेस किया था सारा, उनकी क्या राय है, तो आन तोर पर यही राय निकल का है कि अभी, अलाकि एक्जाम चल रहे हैं, रेगुलर क्लासिज नहीं है, पर अगर एक्जाम भी थोड़ा सा आगे बढ़ाए जा सकें, तो हमारी ग्रह पर रिक्षा हैं, इनहाउस एक्जा इस वक्त ऐसे में उनके परणा, हम भी समझते हैं, पैरिंट्स का भी मानना था, प्रिचर्स का भी मानना था, कि अभी स्कितिया वो नहीं है, गनकुल की उनकी परिक्षा ली जाए, तो हम सीवेसी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कि फोड़ा बढ़ा दे या इस दिले के एक् कंदावर एक्वेस्टि प्रिकुंकल शया अजिव più वोड़ां गहे हैं, कि थे तामना। झाल यहंने इस एक्ता हो, कि उनके कि एक्पथा उनको रहे हैं, भी से एक्षा भी मानना थाए, भी मानना थाए, गईस्याए, ऑशे ले गणावार दिले कि एक्षा ऑलिक्षा एक